Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी ने first round का जो प्रोविजनल result जारी किया था उससे आपको काफी हेल्प मिलेगी, यानी कि उस result के अकॉर्डिंग आप दोबारा से choice fill करेंगे और आपको बेहतर seat, बेहतर College मिलेगी। मैं आपको इस वीडियो में यह बताऊंगा कि इस result के मुताबिक आपको अपनी चॉइसेस फिल कैसे करनी चाहिए कि आपको बेहतर seat मिल सके। साथ साथ यह भी बताऊंगा कि जो नया result आएगा उस result में कट ऑफ कितनी जाएगी और इस result से कितना डिफरेंस रहेगा उस result में, तो हम इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। एमसीसी ने फिर से न्यू registration और चॉइसें ओपन की हैं। हमने आपको कल भी बताया था कि इसमें ज्यादा समय नहीं लगेगा। ये जो मद्रास हाई कोर्ट में केस लगा था, ये पुडुचेरी कैंडिडेट का जो इंटरनल रिजर्वेशन का रिगार्डिंग ये केस हुआ था, तो उनको ये परमिशन दी है हाई कोर्ट ने, वो दोबारा से फॉर्म फिल करेंगे और बाकी स्टूडेंट भी इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो ये एक कल की अपडेट थी, कोर्ट ने कल ही इसके बारे में डिसीजन दे दिया था। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल अवश्य सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस अवश्य करें, क्योंकि हमारे द्वारा जो भी इंफॉर्मेशन दी जाती है वो बिल्कुल ऑथेंटिक होती है और हमारी कट ऑफ भी एक्यूरेट जाती है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बता दूं कि हमने 2 नवंबर 2021 को result व रैंक आने के बाद एमसीसी के first round की कट ऑफ प्रेडिक्ट कर दी थी, वो लगभग सेम सी रही है। एग्जाम्पल के लिए बता दूं कि जनरल की मैंने 614 प्रेडिक्ट की थी, वो 611 गई है। ईडब्ल्यूएस की 699 की थी, वो 607 गई है और ओबीसी की 608 की थी, वो बिल्कुल एक्यूरेट गई है। एससी में थोड़ा डिफरेंस है, ये 507 गई है, मैंने 5014 बोली थी। एसटी बिल्कुल करेक्ट है, 490 कट ऑफ बोली थी मैंने, 489 कट ऑफ रही है। तो ये बिल्कुल जो मैंने बोली थी, एक आध कैटेगरी में थोड़ा बहुत अप डाउन हो सकता है, क्योंकि एससी एसटी कैटेगरी में थोड़ा सा ज्यादा होता है, लेकिन ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में ज्यादा फर्क नहीं है। 29 जुलाई 21 को जो ये पहली बार all india quota में all india quota में रिजर्वेशन के इम्प्लीमेंट के रिगार्डिंग जो ऑर्डर आया था उससे काफ़ी बच्चे परेशान हुए थे कि जनरल की कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई जाएगी, ओबीसी ईडब्ल्यूएस की कम जाएगी। तो मैंने उस समय भी बता दिया था कि ओबीसी और ईडब्ल्यूएस जनरल में ज़्यादा फर्क नहीं होगा, ये चार या पाँच मार्क्स का ही फर्क रहेगा। मैंने एग्जाम्पल बता के भी बताया था कि कैसे चार या पाँच मार्क्स का फर्क रहेगा और वही फर्क यहाँ देखने को मिला है। तो चलो ये तो थी बातें। अब हम बात करेंगे आगे। मैं आपको बताता हूं कि प्रोविजनल result के अकॉर्डिंग आप अपनी first round की चॉइसें कैसे चेंज करें ताकि आपको बेहतर College मिले। ये जो एमसीसी का result है ये टॉप से लो के क्रम में है, यानी कि ये ऑल इंडिया रैंक वन से स्टार्ट होकर के लास्ट रैंक nine lakh twenty four thousand one hundred one तक है। अब इसमें अगर आप government College के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो government की कंडीशन में जनरल की कट ऑफ 14,367 रैंक है। तो जो आपकी रैंक है उसके नीचे के कॉलेजेस यानी कि 40,367 तक आप वो College fill करें जिसमें आप admission लेना चाहते हैं, आपकी रैंक से नीचे के College. और ऊपर के College तो सारे आपके लिए टॉप हैं ही, उनमें से वो College हटा दें जिनमें आप admission नहीं लेना चाहते हैं। अब जो बाकी कैटेगरी कैंडिडेट हैं जैसे ओबीसी, एससी, एसटी, वो अपने कट ऑफ रैंक तक यही प्रोसीजर फॉलो करें, लेकिन ये ध्यान रखें कि उनके बीच में bds course भी आएंगे, बीएससी नर्सिंग का भी course से हैं, डीम्ड यूनिवर्सिटी भी हैं, और वो government लेना चाहते हैं तो सिर्फ government की College ही सेलेक्ट करें अपने रैंक तक। तो वो इस प्रकार से इस result की help से बेहतर College चूज कर सकते हैं आप। अब बात करेंगे क्या अभी जो first round का result आएगा उसमें कट ऑफ क्या रहेगी। ये जो अभी result प्रोविजनल पब्लिश हुआ था उसमें और उसमें कितना डिफरेंस रहेगा, कट ऑफ पर क्या फर्क पड़ेगा। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो प्रोविजनल result आया था उसमें और जो result आएगा उसमें रैंक का तो फर्क अवश्य होगा, मगर कट ऑफ मार्क्स सेम ही रहेंगे। College की इंडिविजुअल कट ऑफ जरूर अप डाउन होगी, क्योंकि ये सेम सिचुएशन कर्नाटका के मॉक अलॉटमेंट जैसी होती है। बस फर्क इतना ही है कि कर्नाटका में मॉक अलॉटमेंट के बाद registration नहीं होते हैं, यहां फ्रेश registration हो रहे हैं। तो सेम सिचुएशन है, रैंक में फर्क अवश्य होगा, मार्क्स कट ऑफ में कोई फर्क नहीं रहेगा, इंडिविजुअल College कट ऑफ में जरूर फर्क आएगा। तो ये जानकारी थी।
एमसीसी के result के बारे में, choice fill के बारे में, जो आपको कैसे फिल करनी है। बाकी इसके बारे में जो भी अपडेट रहेगा हम नेक्स्ट में लेके आएंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।